हलो दोस्तों तो कैसे आप सब आसा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे दोस्तों ड्राइफ रूट्स का सेवन स्वस्थ के लिए बेहती फायदे मन माना जाता है वही अगर बात करें काजू की तो सायदी कोई ऐसा होगा जिसे काजू पसंद ना हो तो दोस्तों जाते लोगों को ड्राइफ रूट्स में काजू खाना पहदी फसंद होता है तो आईए आज की इस वीडियो में हम काजू खाने के क्या क्या फायदे है इसके बारे में जानते हैं दोस्तों वीडियो को इस्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चेनल में नए हैं और अगर आपने अभी तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और आपको वीडियो अच्छा लगे, तो वीडियो को लाईक करें और अपने दोस्तों के साथ शेर भी करें दोस्तो काजू का सेवन कई बिमार्यों में लाबदायक सावित होता है काजू में बिटामिन E, बिटामिन C, बिटामिन B6, केलसियम, फाइबर, फोसफोरस, आयरन, पोटासियम, प्रोटीन, जिंक, सोडियम, मेगनेसियम जैसे कई तत्व मौझूद होते हैं, जो स्वास्त के लिए काफी अच्छा माना जाता हूँ, तो दोस्तो काजू खाने के फाइदे के बारे में जानते हैं दोस्तो काजु का पहला फाइदा है काजु सरीर में कमजोरी को दूर करता है अगर कोई भी वेक्ति काम करने में जल्दी ठक जाता है तो उसे रोजाना चार से पाच काजु का सेवन अवस्य करना चाहिए दोस्तो इसका दूसरा फाइदा है काजू तवचा और बालो के लिए भी बहुत फाइदे मन्द है दोस्तो काजू में प्रोटीन पाई जाती है जिससे तवचा में चमक आता है और बालो का जड़ना भी बंद हो जाता है इसका तीसरा फायदा है काजू के सेवन से खून की कमी दूर होती है दोस्तो काजू में आयरन की मात्रा अधिक होती है जिसके वैसे ये खून की कमी को भी दूर करता है दोस्तो काजू का चौथा फायदा है काजू के सेवन से जोडो के दर्द में भी आराम मिलता है क्योंकि काजू में केल्सियम भरपूर मात्रा में पाई जाता है जो कि हड्डियों को भी मजबूत बनाता है दोस्तो काजू खाने का पांचवा फायदा है काजू के सेवन से पाचन तंत्र भी मजबूत होता है क्योंकि इसमें फाइबर अच्छी मात्रा में पाई जाती है और या एस्टीटी, कब्ज और पेट सबन्दी विमारियों को भी दूर करती है दोस्तो ये सब के अलावा काजू के सेवन से तेजी से वजन भी बढ़ता है तो दोस्तो आपको आज का वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट सेक्से में जरूर बता है और अगर आप इसेन में नहीं है तो आप इसेन को सब्सक्राइब कर लें तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में जैहिन जैवार